और एक सबसे बड़ा कारण है चीनी नहीं खाने का, कि ये चीनी बनती है चीनी मिलों में, शुगर मिल, और सारी भारत की शुगर मिल, भारत के सबसे बेइमान और भरष्ट मेताओं की, भारत की राजनीत में जो सबसे जादा बेइमान, हरामी और लालची मेता हैं, उनी की च फिर पोरे ब्रश्ट में गुणों पूरे भारत पर सबसे जादा चारा एंदान चीनी में फिर करनाटक में फिरांद प्रदेश में फिर तमिल्नाडू में उत्तर प्रदेश में सारे बेईमान लेताओं की राज़नी तिनी चीनी मिलों से चलती है इसका मतलब है कि जब भी आप चीनी खरीदोगे तो उसका पैसा किसी ना किसी बेईमान और भरष्ट लेता की जिब में ही जाएगा इसका माने है आप चीनी खरीद कर बेईमान और भरष्ट लेताओं की ताकत बढ़ा रहे और फिर आप भृष्टा चार ख़तम कैसे करोगे इस देश कर, इसलिए ये चीनी खाना तुरन बंद करते हैं, फिर क्या खाओ, गुड़ खाओ, गुड़ बनाते हैं हमारे देश के गरीब किसान, अगर आप गुड़ खा रहे हो, तो आपका पैसा किसी न किसी गरीब किसान क पास जा रहा है, और वो किसान की गरीबी दूर करने में काम आ रहा है, तो आप गुड़ खाओ, ताकि पैसा गरीब किसानों के पास सीधा जाए, और गुड़ में फाइदा क्या है, गुड़ में सबसे ज़्यादा कैलशियम है, जो हमारे शरीर को हड़्डियां बनाने में काम आता है, कैलशियम से हड़्डियां बनती है, कैलशियम से खून बनता है, कैलशियम से ये मास बनता है, कैलशियम से ये पूरा शरीर बनता है, गुड़ में भगवान का दिया हुआ भरपूर कैलशियम है, गुड़ में और एक दूसरा केमीकल है, फासफोरस, ये कैलशि पॉस्फोरस की मदब से हड़ियों को मजबूत बनाता है और गुर में भरपूर फॉस्फोरस है गुर में बहुत बड़ी मात्रा में मैगनीशियम है मैगनीज है पोटेशियम है सोडियम है गुर हर तरीके से शरीर के लिए लाब कारी है तो आप गुर खाओ चीनी घर से खटाओ चाए पीनी है तो गुर की पियो दूद पीना है गुर से पियो दही खाना है गुर का खाओ हलुआ बनाना है तो गुर का बनाओ लट्डू बनाने है गुर के बनाओ पेड़ा बनाना है, मिठाई बनानी है, गुड़की बनाओ हर चीज गुर से बनती है